नमस्कार दोस्तों स्वाग्याते आपका हमारी यूट्यूब चैनल फैक्स पटापट पर आने वाले इंट्रस्टिंग वीडियोस को सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ इसाथ पैल आइकन प्रेस करना ना भूले बनाए अपनी यादाश्ट को तेज सिर्फ ये पांच सुपर फूट खा कर दोस्तों हमारा दिमाग शरीर का एक बहुत ही महत्वपून अंग है जो शरीर के विभिन अंगों को निर्देश देता है तरह तरह के काम करने के लिए और नियंत्रत भी रखता है इसके साथ ही हमारी इस्पराण शक्ती को मजबूत रखता है लेकिन क्या आपने सोचा है यदि हमारी याद करने की शक्ती ही कमजूर पढ़ जाए तब क्या होगा आज कल हम सभी ऐसा अनुभो करते हैं कि कुछ जरूरी बात याद करने की कितनी भी कोशिश कर ले वो समय प तरह का नशा करना दोस्तों क्या आपको पता है याद न कर पाने की शमता बुज़र्गों की तुल्ला में युवाओं में ज्यादा पाई जाती है विश शक्यों और शोटकरताओं का ये मानना है कि निरॉंस जो दिमाग की कोश्काओं को कहा जाता है वो सुच्चनाओं को यहां से वहां पहुँचाने का काम करती हैं बड़ती उम्र के साथ ये नीरोंस मरते नहीं हैं बलकि सिथिल पड़ जाते हैं नीरोंस को फिर से सक्रिय बनाने के लिए जरूरी है कि दिमाग को कुछ न कुछ कतिविधी में उलजहाय रखना और संतुलित आहार लेना जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइडरेट्स, मिनरल्स, फासपोरस और बिटामे सब सही मातरा में हमारे खाने में शामिर होना चाहिए दोस्तों आज हम ऐसे ही 5 सुपरफूट के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिससे आप इन्हें रोज खाकर अपनी यादाश्ट को बढ़ा सकते हैं इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए हींग दोस्तों हींग हमारे रसोई घर में आसानी से मिल जाती है लेकिन क्या आप जानते हैं ये चोटी सी खाने की चीज़ बहुत उपकारी है हमारे शरीर और दिमाग के लिए हींग हमारे शरीर के अंगों को और दिमाग को सक्रिय बनाए रखने में ताकत देती है आप रोज ही हींग कचून खा सकते हैं दोस्तों दूसरा आसान तरीका है कि आप एक चम्मच हींग को दो कप पानी में उबाले और इस मिस्रण को धंडा होने दे फिर आप दिन भर में कई बार एक चम्मच इस घोल को पीएं इससे आपकी याद करने की शक्ति बढ़ेगी दोस्तों ब्राम्ही की पत्यां एक बहुत ही उपयोगी जड़ी बूटी है इसे अंग्रेजजी में भारतिये पैनी बोर्ट इंडियन पैनी बोर्ट भी कहा जाता है पुराने समय से इन पत्यों को मान से कमजोरी दूर करने के लिए इस्तमाल किया जाता था आज भी ये उतनी ही गुलकारी है आप ब्राम्ही की पत्यों का चूरन बना लें और दूद में मिला कर थोड़ी थोड़ी मात्रा में पीएं आप दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं इसके लिए आपको ब्राम्ही की पत्यों को सुखा लेना है और इन सुखी हुई पत्यों के साथ बादाम और थोड़ी सी काली मिर्च के साथ पीस लेना है फिर इस मिश्रन को शेहत के साथ मिला कर रोज सुभा खाली पे खाना है ऐसा आप 15 दिनों तक करें ऐसा करने से आप महंदी के फूल और पत्तियां भी बहुत लापकारी हैं। बहुत लापकारी होता है। बादाम दोस्तों बादाम दिमाग को तेज और याद रखने की शम्ता को बढ़ाता है। ये एक बहुत प्रसिद्य मिवा है जो दिमाग को नय जीवन देता है। कई तरह की बिमारियां दूर करके याद दाश्ट को बढ़ाने के लिए बादाम का दूद बहुत उपयोगी माना जाता है। बादाम का दूद बनाने के लिए आप साथ से आठ बादाम को कुछ घंटे भिगोगर उसके छिल के निकाल लीजे। इसके बादाम को पीश लें और उसका दूद छनी में डाल कर निचोड लें। स्वाज बढ़ाने के लिए इसमें इलाईची और शेहद मिला कर पीएं। जीरा दोस्तों, जीरा तो हमारे भारतिये खाने के लगभग हर व्यंजर में डाला जाता है। लेकिन क्या आपको ये पता था कि जीरा बहुत ही उपगारी भोज़े सामकरी है। जीरा मानसिक कमजोरी और भूलने की बिमारियों को दूर करता है। आपको 3 ग्राम काले जीरे को 12 ग्राम शेहद में अच्छे से मिला कर लेना है। इसको कुछ दिनों तक खाने से दिमाग से जुड़ी बहुत सी बिमारिया ठीक हो जाती हैं और धीरे धीरे याद रखने की शमता बढ़ जाती है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ।